आज की इस वीडियो में हम जल के महत्व पर संस्कृत भाषा में निबंध देखेंगे, यानी कि जल का क्या महत्व है इस पर संस्कृत भाषा में निबंध देखेंगे। So let's start essay on importance of water in Sanskrit language. इसको एक स्लोगन के साथ हम स्टार्ट करते हैं, जैसे कह सकते हैं जल है तो कल है, यदि जलम तत्र भविष्यति जीव भविष्यम भवति। यदि जल वहाँ होगा तभी भविष्य होगा, यदि जल है तो कल है, यानी कि जल नहीं तो कल नहीं। जीवने जलस्य महत्वम् अस्ति यत् जलं विना जीवनस्य कल्पना कर्तुं न शक्यते। जीवन में जल का बहुत ही महत्व है, यदि जल नहीं होगा तो हम जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते, यानी हम जीवन जल के बिना जीवन की कल्पना करना बहुत ही मुश्किल है। जलम वायुम च बिना कोपि जीवितुम न शक्नोति। जल और वायु इन दोनों के बिना कोई भी नहीं जी सकता। जल जीवनम अस्ति, यानी कि जल जीवन है। या यहाँ पे आप लगा सकते एव भी, एव यानी होता है ही, यानी कि जल ही जीवन। तो इधर आप चाहें तो एव भी लिख सकते हैं, एव का मतलब होता है ही, तो इसका मतलब हो जाएगा जल ही जीवन है। नहीं तो नॉर्मल इस सेंटेंस को भी लिखा जा सकता है। परंतु गत केभ्यः वर्षेभ्यः पृथिव्यां जलस्य समस्या अधिक भवति। लेकिन कुछ कुछ पिछले वर्षों में जो जल है वो पृथ्वी पर जल की समस्या अधिक होने लगी है। अत्र पेयजलस्य पूर्णतया अभाव अस्ति। धीरे धीरे देखें तो पेयजल का पूरी तरह अभाव यानी कि कमी होना शुरू हो गई है और धीरे धीरे जो पीने योग्य जल है वो कम होता है। अद्यापि तीस प्रतिशत जनानां स्वच्छ पेयजल उपलब्धि नास्ति। यदि सौ लोग हैं तो वर्तमान में भी देखें तो उनमें से तीस लोगों के पास प्रॉपर पीने के लिए जल नहीं है, वो यहाँ वहाँ से जल का जो पीने योग्य नहीं है उसको पीना पड़ रहा है उनकी मजबूरी में। आज के समय में केवल तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनके पास पीने के लिए साफ जल, स्वच्छ जल, पेयजल उपलब्ध नहीं है। नदीषु जल स्तर अपि पतति। धीरे धीरे देखें तो नदी का जल का जो स्तर है वो भी पतति यानी नीचे जाते जा रहे हैं धीरे धीरे जो जल का स्तर है। अस्याः समस्याः अनेकानि कारणानि सन्ति। अस्य मुख्य कारणं वर्धमान जनसंख्या अस्ति। आप इसको चाहें तो इस वाले पॉइंट को एक, इसको एक अलग पॉइंट भी बना सकते हैं यदि आपको थोड़ा बड़ा ऐसे लिखना है, बारह वगैरह पॉइंट चाहिए, नहीं तो इसको साथ भी लिख सकते हैं कि आज के समय में बहुत सारे ये जो जल की समस्या हो रही है इसके बहुत सारे कारण हैं, इस समस्या के बहुत सारे कारण हैं। जैसे धीरे धीरे अचानक से जनसंख्या वृद्धि हो गई, पर्यावरणेन सह छेड़छाड़ अपि उत्तरदायी अस्ति। इसका दूसरा कारण है कि पर्यावरण के साथ छेड़छाड़ किया जा रहा है, ये भी इसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट कारण है।
जल प्रदूषणम निरंतरम वर्धम निरंतरम वर्धमानं वर्तते। धीरे धीरे देखते हैं तो जल का प्रदूषण यानी कि जो वाटर पॉल्यूशन है वो धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। वैश्विक तापमानम अपि प्रमुख कारणम। धीरे धीरे वैश्विक तापमान, वैश्विक तापमान को कह सकते हैं इंग्लिश में ग्लोबल वार्मिंग। तो ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये भी इसका एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मेन कारण है, वैश्विक ताप वृद्धि भी कहा जा सकता है जिसे इस जल की समस्या का। तो ये थे कुछ प्रमुख लास्ट में चार कारण बताए गए हैं। ये है पहला जनसंख्या वृद्धि, दूसरा है हम प्रकृति के साथ छेड़छाड़, निरंतर जनसंख्या जल प्रदूषण बढ़ते जा रहा है, और जो वैश्विक ताप वृद्धि है ये भी ये प्रमुख चार कारण बताए गए हैं। और ये प्रमुख जल की समस्या बताई गई है कि क्या क्या समस्याएं हैं, कितने लोगों के पास जल उपलब्ध नहीं है। So at last, thanks for watching the video. Please share the video as much as possible with your friends and classmates.